पहली बार फोटो में दिखा अक्षे कुमार का गंजापन शोशल मीडिया पर आ रहे हैं ऐसे ऐसे कॉमेंट्ट अक्षे कुमार इन दनों अपनी अपकमिंग फिल्म गुड न्यूस की डबिंग में बिजी है हाली में उनकी नानी सास का निदन हो गया था इसके बावजूद भी वो अपने काम पर लौट आए हैं अक्षे की एक फोटो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जिसमें उनका गंजापन नजर आ रहा है फोटो देख लोग शोशल मीडिया पर ऐसे कॉमेंट्स कर रहे हैं एक शक्स बोला गंजा हो गया क्या एक अन्य ने तो उझे उजड़ा चमंता कह दिया एक अन्य जूजर बोला अब समझ में आया कि अक्षे विग पहन कर शूटिंग कर रहे हैं कुछ साल पहले भी अक्षे के बाल उड़ने की खबर मीडिया में जोरों से फैल रही थी सामने आई खबरों में कहा गया था कि अक्षे के बाल जड़ गया हैं और वे अपनी कुछ फिल्मों में विग लगा रहे हैं अक्षे साउथ अफरीका में हेर ट्रांस्प्लांट करवाने वाले हैं इसलिए वे गंजे हुए थे लेकिन जानकारी के उनसार वैसे तो उनके बाल नैचरल हैं और उन्हें कभी सरजरी नहीं करवाई लेकिन उन्होंने जड़ते बालों को देखते हुए सरजडी का फैंसला लिया डक्तरों ने उन्हें बताया कि नए बालों के लिए उनके ओरिजिनल बाल बेहद कमजोर है इसलिए उन्हें कुछ साल पहले अपना से मुड़वाया था अक्षे हर साल गर्मी में हाइडरो थ रापी ट्रीटमेंट के लिए फदेश चाते हैं इर्पोर्ट्स के मताबी कैसा वो खुद को चुस्त पुर्थ रखने के लिए करते हैं जो अपने जादातर स्टंट खुद करना पसंद करते हैं 52 साल की उमर में भी वे रिस्क लेने से नहीं डरते हाइडरो थ्रैपी में पानी के जरिये समस्याओं का इलाज किया जाता है आज कल की बागडाउट की जिंदगी में यह थ्रैपी हर कामकाजी इंसान के लिए थकान और अवसाद मटाने का जरिया बन चुकी है इससे केवल मा आज पेशियां ठीक रहती है और रिसेट होती है बलकि यह हमारी बाडी को मेंटेन रखने में भी मददकार साबित होती है